नमस्कार, JAN TV में स्वागत आपका। मैं हूँ योगेंद्र, आप देख रहे हैं Ek Mulakaat। Ek Mulakaat में आज हमारे साथ हैं राजस्थान प्रदेश भाजपा के दिग्गज Ghanshyam Tiwari जी। तिवाड़ी साहब, आपका JAN TV में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद जी।
किसी चेहरे को आगे करके चुनाव लड़ना कितना उचित मानते हैं, चाहे कोई भी पार्टी हो सकती है वो?
देखिए, मेरा बहुत सा विचार है, इसमें दो प्रकार के हैं। भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने संविधान में लिख रखा है कि संसदीय बोर्ड प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों के और नेता के चयन में मदद करेगा, तो वो अपनी संसदीय बोर्ड के निर्णय के हिसाब से घोषणा ही करता है। लेकिन अगर वास्तविक में संसदीय प्रजातंत्र के और हमारे जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के अंतर्गत चला जाए तो इस प्रकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें साफ लिखा है कि इलेक्टेड जो विधायक होंगे, उन जो बहुमत वाली पार्टी होगी, सबसे बड़ी पार्टी होगी, उसके विधायक जिसको नेता चुनेंगे वो मुख्यमंत्री बनेगा। इसलिए या तो उसमें संशोधन किया जाना चाहिए, और या फिर अगर हम डायरेक्ट नेता घोषित करते हैं तो फिर हमको प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों के चुनाव सीधे जनता के द्वारा कराने चाहिए, विधायकों के द्वारा नहीं कराने चाहिए। इस प्रक्रिया में कहीं न कहीं पार्टियों को मिलकर बैठकर इसका निर्णय करना चाहिए।
ये तो संवैधानिक जो, जो आपने तय कर दिया उसके अलावा फिर इस तरह से नहीं होना चाहिए।
पार्टी बीजेपी ने तो लिख रखा है कि हमारा संसदीय बोर्ड तय करेगा कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा, सलाह देगा उसकी।
जी
लेकिन भारतीय जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम है उसमें लिखा हुआ है कि इलेक्टेड मेजोरिटी की जो पार्टी आएगी, सबसे बड़ी पार्टी आएगी, उसका नेता मुख्यमंत्री बनेगा और उसको विधायक चुनेंगे।
हम्म, हम्म।
इसलिए विधायक कौन चुनकर आए इसका पहले पता नहीं है। तो चुने हुए जो विधायक आने वाले हैं उनके बजाय पा-, पार्टियाँ पहले फैसला कर लें। तो इसके लिए चाहिए ये कि हम जनप्रतिनिधित्व कानून में भी संशोधन कर लें या फिर चुनाव के बाद नेता चुनने दें।
जी, अभी राजस्थान में बड़ी एक विचित्र स्थिति देखने को मिल रही है। पहले भी आपने तो वर्षों से चुनाव देखा है, चुनावी सभाएँ भी देखी हैं, माहौल भी देखा है। व्यक्तिवाद पे आरोपों या फिर माहौल बनाने की ये प्रक्रिया बड़ी जबरदस्त तरीके से चल रही है। अटैक किसी पे भी करना है अगर राजनीतिक तरीके से या शब्दों से, सीधा पर्टिकुलर किसी व्यक्ति को उसमें टारगेट किया जाता है। पहले राजनीतिक विचारधारा को किया जाता था या राजनीतिक दलों को किया जाता था?
शुरू से दोनों बातें चल रही। मैंने विधानसभा में देखा, जिन व्यक्तियों की गलती होती थी उन व्यक्तियों को भी टारगेट किया जाता, पार्टी की गलती होती उनको भी टारगेट किया जाता। लेकिन ये काम विधानसभा के अंदर होना चाहिए। विधानसभा के बाहर तो आपको ये बताना चाहिए कि आपने क्या काम किया और आगे क्या करने जा रहे हो। विधानसभा के अंदर नहीं कर कर आप इन सड़कों को अगर तीसरा सदन बनाना चाहेंगे तो ये उचित नहीं है।
हाँ ठीक बात है, लेकिन वो तो अभी तो फ़िलहाल तो यही चल रहा है सारा कुछ। आपकी यात्राएँ जो निकल रही हैं दोनों ही पार्टियों की, उनमें भी मुद्दा यही रहता है।
जो सरकार चलाते हैं साढ़े चार साल तक, वो सड़कों पर आकर ये बात क्यों बोलते हैं? अगर कहीं गलती है तो उनको उनका अपना काम करना चाहिए था।
राजस्थान में आपकी बार कौन से ऐसे इश्यूज़ हैं जो चुनाव के दौरान बहुत ज़्यादा महत्व रख सकते हैं?
देखिए, राजस्थान के सामने पिछली इस सरकार के विफलताओं के, प्रशासनिक विफलताओं के बहुत बड़े बड़े कारण हैं जो चुनाव का मुद्दा बनेंगे। और भारत सरकार की जो एकदम भ्रष्ट सरकार की इमेज बन गई है, वो भी चुनाव का मुद्दा होगा।
महँगाई रहेगी अब की बार?
महँगाई है, काला धन है, ये सारा है। बाबा रामदेव का जो राष्ट्रीय स्वाभिमान आंदोलन है, उन्होंने जो मुद्दे उठाए वो मुद्दे उसमें शामिल हैं। भारत सरकार के खिलाफ जो सीएजी ने आरोप लगाए वो शामिल है। भ्रष्टाचार की जो नई नई बातें आई हैं वो शामिल है। वो राज्य सरकार की सारी विफलताएं शामिल है। कुल मिलाकर सरकार के खिलाफ माहौल है।
जी।